हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel M D two reader publication में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा हरियाणा रोडवेज़ के अंदर जो कंडक्टर की भर्ती कराई जानी थी, उनके इंटरव्यू चल रहे हैं और आपके जो ये इंटरव्यू हैं, ये तीन दिन चलेंगे, बीस, इक्कीस और बाईस। तो इसका शेड्यूल जारी हो चुका है। तो इसी बीच आपके लिए एक बुरी खबर कहिए या निराश करने वाली खबर कहिए आ रही है। माननीय पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट की तरफ से इस भर्ती पर पहले से ही जो है एक केस था तकदीर सिंह के नाम से, अब इस पर एक केस और हो गया है। इस भर्ती में मैं आपको उस केस की डिटेल बताऊंगा, किस कारण से केस हुआ है और क्या आप इस केस का आपकी इस भर्ती पर कोई फ़र्क पड़ेगा या नहीं पड़ेगा, फाइनल रिजल्ट पर स्टे होगी या नहीं होगी, कंप्लीट डिटेल बताऊंगा। साथ ही HTET के फॉर्म निकल चुके हैं, कब आपका आपका एग्ज़ाम होगा HTET का, आ, क्या वो डेट है जिसको आपका वो एग्ज़ाम होने जा रहा है, तो आपको उस हिसाब से अपनी तैयारी आगे ले जानी। तो इस वीडियो में इन दोनों टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे। उससे पहले दोस्तों, अगर चैनल पर नए हैं, यूनिक व्यूअर हैं, वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो नीचे रेड कलर के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय ख़राब ना करते हुए हम वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे इसमें कंडक्टर की भर्ती प्रक्रिया में आज की न्यूज़पेपर में न्यूज़ आई है, कंडक्टर भर्ती प्रक्रिया में शिकायत पर हरियाणा को नोटिस। तो माननीय पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट ने 11 अप्रैल तक जो है हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग को जो है नोटिस जारी करने के लिए बोला है। हरियाणा रोडवेज में कंडक्टरों की भर्ती प्रक्रिया के खिलाफ दायर एक याचिका पर पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट में हरियाणा सरकार और हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग को 11 अप्रैल के लिए नोटिस जारी किए हैं। नूंह निवासी संजय ने अपनी याचिका में कहा कि एचएसएससी ने मई 2017 में नई भर्तियों के लिए विज्ञापन किया था। इसमें कंडक्टर के कुल 930 पदों पर आवेदन मांगे गए थे, जिनमें से 120 पद पिछड़ी जाति के आवेदकों के लिए आरक्षित थे। याची ने बताया कि उसने भी लिखित, माफ़ कीजिए, उसने भी आरक्षित पदों पर आवेदन भरा था और लिखित परीक्षा भी दी थी। परीक्षा लेने के बाद आयोग ने उसका आवेदन यह कहते हुए खारिज कर दिया कि आवेदक के पास आवेदन की कट ऑफ डेट 24 जून 2017 तक कंडक्टर बनने के लिए आवश्यक लाइसेंस नहीं था। याची के वकील मजलिस खान ने अदालत को बताया कि याची ने कंडक्टर की ट्रेनिंग पूरी करके 29 मई 2017 को लाइसेंस के लिए आवेदन किया था। तो ये डीवी में कुछ खामियां हो सकता रही हो, उस पर यह केस हुआ है। तो मेरा जहां तक मानना, पिछली दो भर्तियों में जैसा होता आ रहा है, हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग जो रुख अपना रही है, ड्राइवर में भी अपनाए और एमपीएसडब्ल्यू हेल्थ वर्कर की भर्ती में भी अपनाए, जितने भी केस होंगे, मान लो टोटल दस कैंडिडेट ने केस किया तो वो दस सीटें रख के बाकी का रिजल्ट घोषित कर देगी, तो ज़्यादा समय इसमें नहीं लगेगा।
जिस हिसाब से आपके इंटरव्यू होते हैं, मुझे लगता है विद इन वन वीक भी आपका रिजल्ट आ सकता है। तो एक्सपेक्टेड कट ऑफ की वीडियो जैसे ही आपके इंटरव्यू ख़त्म होते हैं नेक्स्ट डे मैं आपको बनाकर दे दूंगा। अब हम बात करते हैं HTET की। पाँच और छः जनवरी को HTET की जो परीक्षा है वो निर्धारित कर दिए हैं हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड के द्वारा। अगले अगले साल पाँच और छः जनवरी को HTET की परीक्षा होगी। तीस नवंबर तक आप जो है ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। एक लेवल के लिए एक से अधिक आवेदन करना पर होगा रद्द, यानी कि आपको एक ही आवेदन करना होगा। लेवल थ्री के लिए पाँच जनवरी, लेवल टू के लिए छः जनवरी और लेवल वन के लिए छः जनवरी। फीस कैसी रहेगी? एससी के लिए लेवल वन पाँच सौ रुपये, लेवल टू नौ सौ रुपये, लेवल थ्री बारह सौ रुपये। सामान्य वर्ग लेवल वन एक हज़ार, लेवल दो अठारह सौ, लेवल तीन चौबीस सौ रुपये। तो इस प्रकार से जो है यहाँ पर भी जर्नल वालों को काफ़ी निराशा हाथ लगी है, क्योंकि इतना ज़्यादा शुल्क समझ में नहीं आ रहा, चक्कर क्या है। तो उसके बाद HTET जो हमारे बोर्ड अध्यक्ष डॉक्टर जगबीर सिंह और सचिव कैप्टन मनोज कुमार ने सोमवार को शिक्षा बोर्ड मुख्यालय में बताया कि HTET के लिए तीस नवंबर तक किए जा रह सकेंगे आवेदन। तो दोस्तों इस वीडियो में यही अपडेट दे रहा था कि HTET के भी फार्म निकल चुके हैं और कंडक्टर भर्ती पर केस हुआ है, तो उसकी आपको मैं डिटेल दे रहा था। फिर भी कोई डाउट है, कोई क्वेरीज हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, धन्यवाद।